This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Hello traders, my name is Gaurav Pandey and welcome to Stocks Talks. तो इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहा हूँ आपके साथ NIFTY BANKNIFTY analysis और साथ में आपको दूंगा एक स्विंग trading के लिए बहुत अच्छा स्टॉक, बहुत अच्छे लेवल पर भी वो स्टॉक है और बहुत अच्छा उसमें भी बाय बन रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले NIFTY bank को देख लेते हैं। NIFTY bank को हम डेली टाइम फ्रेम में देखेंगे तो बहुत स्ट्रॉन्ग कैंडल बनी है, उसका नाम है bullish engulfing. Bullish engulfing candle क्या होता है, इसकी मान लीजिए कल हमारी रेड कैंडल बनी है, जो उसकी बॉडी है उसकी एंगल्फ कर ले अगले दिन की ग्रीन कैंडल या कोई भी कैंडल, ग्रीन कैंडल उसको पूरी एंगल्फ कर ले ऊपर से नीचे तक, उसके क्लोज से ओपन तक पूरी एंगल्फ कर ले, तो उसको कहते हैं बुलिश एंगल्फिंग। बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल होती है और स्ट्रॉन्ग साइन होता है ये रिवर्सल का। तो जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, डाउ भी बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट में था, तो वहाँ से उसने जैसे ही डिमांड जोन में एंटर किया वहाँ से वो बुलिश हो गया था। मैंने Instagram पेज में पूरा शेयर कराया है, आप उसको चेक कर सकते हैं। तो बहुत अच्छा भी आपको हाईलाइट्स में वो डाउ वाला मिल जाएगा, तो उसमें आप चेक कर सकते हैं। बहुत अच्छा मेरी analysis बैठी थी और जहाँ से मैं सोचा था कि रिवर्सल आ सकता है वहीं से रिवर्सल आया था। वीकली टाइम फ्रेम में एक बार चेक कर लेते हैं। वीकली टाइम फ्रेम में अभी थोड़ा मेरे को बुलिशनेस ही दोबारा दिखने लग गई है और यही वाली ट्रेंड लाइन थी जो मैंने आपको बना के दी है। ये देखिए यहाँ पर सपोर्ट मिला था मेरे को, पूरा यकीन था इस सपोर्ट तक। ये जो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत इंपॉर्टेंट एक सपोर्ट है। मैं आपको सपोर्ट ड्रॉ करके देता हूँ। ये वाला आप एरिया देखो तो ये वाला इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। तो ये रीजन तक मैं था कि यहाँ तक देखो मेरे को देखने को मिल सकता है फॉल, उसके बाद दोबारा मेरे को बुलिशनेस देखने को मिल जाएगी। तो अच्छी खासी मेरे को banknifty में बुलिशनेस देखने को मिल गई थी। तो अब हम देख लेते हैं कि बुलिश एंगल्फिंग कैंडल तो बन गई है। वीकली टाइम फ्रेम में आप देखो कितनी स्ट्रॉन्ग हैमर कैंडल बनी है। वीकली टाइम फ्रेम की कैंडल देखोगे आप तो बहुत स्ट्रॉन्ग अभी कैंडल बनी है। तो बहुत अच्छा भी banknifty का मेरे को मूव आने वाले टाइम में लग रहा है। 15 मिनट टाइम फ्रेम हम चेक कर लेते हैं एक बार। 15 मिनट टाइम फ्रेम में अगर देखेंगे तो उसमें आपको दिखेगा कि एक बहुत स्टीव मूव आया है। ये देखिए, लेकिन अच्छा मूव आया है। ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए हायर हाई हायर लो बनते हुए मूव आया है। ये देखिए हायर हाई हायर लो हमको क्रिएट होते रह रहे हैं और एक अच्छा मूव आया है। इसका मतलब ये अच्छा एक ट्रेंड बुलिश चल रहा है। तो वहीं अब हम देखेंगे कि हमको इसमें एंट्री कैसे करनी है। तो एंट्री कैसे करनी है आपको बताता हूँ। इसमें अगर मेरे को ट्रेंड लाइन की बात करें तो कोई अच्छी खासी मेरे को इसमें बुलिश ट्रेंड लाइन तो नज़र आ नहीं रही। ये एक ट्रेंड लाइन थी, इसका ब्रेकआउट हो चुका है। तो ट्रेंड लाइन की बात करें, ट्रेंड लाइन मुझे एक अपर साइड की नज़र नहीं आ रही है, लेकिन मेरे को लोअर साइड में एक अच्छी खासी ट्रेंड लाइन नजर आ रही है, वो है ये वाली। मैं आपको ड्रॉ करके देता हूँ पूरी ट्रेंड लाइन। तो ये रही हमारी ट्रेंड लाइन। ये ट्रेंड लाइन शायद मेरी अच्छी काम कर सकती है, आपको अच्छे से ड्रॉ कर देता हूँ बिल्कुल अच्छे से। तो इसको ड्रॉ करेंगे तो ये रही, ये ट्रेंड लाइन हमारी अच्छी काम कर सकती है। थोड़ा सा फ्लैट या गैप डाउन हमको ओपनिंग देखने को मिलती है तो ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हो जाएगा। रिटेस्ट पर आप एंटर करके छोटा एक बेयरिश मूव ले सकते हैं अगर थोड़ा हमको कोई बेयरिश कैंडल बनते हुए दिखे रेजिस्टेंस पर, तो अच्छा खासा हमको बेयरिश मूव देखने को मिलेगा। अभी मैं आपको बताऊंगा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस और सपोर्ट और हमको एंट्री कैसे करनी है। ये देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट अभी रेजिस्टेंस पॉइंट है, जो आज का हमारा हाई है वो बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का भी काम करने वाला है। और सेकंड रेजिस्टेंस की बात करें, मुझे जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लग रहा है वो लग रहा है ये वाला लेवल। ये वाला लेवल का अगर ब्रेकआउट हमको देखने को मिल जाएगा रेस्ट तो हमको एक अच्छा खासा अपमूव देखने को मिलता है, मिल सकता है आने वाले टाइम में। तो अब मैं आपको बताता हूँ हमको analysis कैसे करनी है और हमको एंट्री और एग्जिट कैसे करनी है। ये ला हमारा अगला सपोर्ट, ये सपोर्ट अगर ब्रेक डाउन हो जाएगा तो हमको अच्छा खासा बेरिश मूव भी देखने को मिल सकता है। तो अब मैं आपको बताऊँ हमको एंट्री कैसे करनी है। बहुत सिंपल हमारी एंट्री बैठेगी, बस मार्केट अगर फ्लैट खुले तो हमको अच्छा खासा मूव देखने को मिल जाएगा। 50 पॉइंट्स अप डाउन खुले तो 50 पॉइंट्स अगर मान लीजिए अप खुलती है तो यहीं पर इसी के आसपास हमारे banknifty खुलते हुए हमको देखने को मिलेगा। तो हमको अच्छा खासा रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट प्लस रिटेस्ट देखने के बाद आराम से एंट्री मिलेगी ये वाला लेवल तक, बहुत अच्छी एंट्री मिलेगी। और अगर फ्लैट खुलता है या हल्का सा 100 टू 200 पॉइंट्स गैप डाउन खुलता है तो वेट करेंगे रिटेस्ट का। रिटेस्ट होगा हमारा इस लेवल पर, इस लेवल पर हमारा रिटेस्ट होगा, आराम से एंट्री आएगी हमारी ये वाली 37,269। बहुत अच्छा फॉल देखने को हमको मिल सकता है। तो ध्यान से अच्छा फॉल देखने को मिल सकता है ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट होने पर। बस ध्यान रखना, मैं आपको दोबारा बता रहा हूँ कि रेजिस्टेंस पर जब रिटेस्ट होता है तो हमको कोई भी बेयरिश कैंडल देखने को मिलनी चाहिए, रेड मारूबुजू में देखने को मिलनी चाहिए, बेयरिश मारूबुजू, या हमको देखनी चाहिए बेयरिश हैमर या ग्रेवस्टोन डोजी, इन टाइप की बहुत स्ट्रॉन्ग एक कैंडल देखने को मिलनी चाहिए, तभी हमको यहाँ से बेयरिश एंट्री अच्छी मिलेगी। तभी मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप बेयरिश एंटर हो सकते हो। स्टॉप लॉस बहुत ईजी रहेगा, स्टॉप लॉस हमारा उस दिन के हाई के ऊपर रह सकता है, या आपको बता सकता हूँ 37,820 के आसपास का आप स्टॉप लॉस लेके चल सकते हैं। तो बुलिश साइड की एंट्री की बात करें, बुलिश साइड में आपको बताया जैसे कि रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट प्लस रिटेस्ट हो जाता है, आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर भी हमको कोई बुलिश कैंडल देखने को मिलनी चाहिए रिटेस्ट पर। रिटेस्ट पर अच्छी एंट्री मिलती है तो सीधे आपको स्टीप TARGET लेना है ये वाला 37,000 मैं आपको मार्क करके देता हूँ। क्या है TARGET, 38,150 का आपको आराम से TARGET देखने को मिलेगा। ये आपको TARGET अगर देखने को मिल गया तो उसके बाद आपको मिल सकता है आराम से TARGET ये वाला रेजिस्टेंस, ये भी इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, ध्यान रखना। इसके बाद आपको ट्रेड नहीं करो। 38,378 का TARGET हो जाएगा। आपको बताता हूँ कितने पॉइंट्स हमको आसपास TARGET देखने को मिल सकता है। हमको banknifty में देखने को मिल जाएगा आराम से 600 पॉइंट्स तक। तो 600 पॉइंट्स मोर देन इनफ है अगर आप इंट्राडे में इतना ट्रेड कर रहे हो तो। बुलिश साइड पे मैं आपको एंट्री देती है। NIFTY bank में मेरे को अच्छे लेवल पर लग रहा है तो अच्छी ट्रेड NIFTY bank में हमारी देखने को मिल सकती है। तो NIFTY की तरफ को देखते हैं, NIFTY में उतना ज़्यादा अच्छा मूव अभी देखा जाए तो NIFTY में उतना ज़्यादा अच्छा मूव है नहीं banknifty के कंपैरिजन पे। तो डेली टाइम फ्रेम में NIFTY को लेकर चलते हैं, जैसे कि banknifty हमने देखा 2% अप है तो NIFTY सिर्फ 0.75% अप है। लेकिन और इसमें एक चीज़ और बड़ी बात है कि इसमें अभी हमको बुलिश एंगल्फिंग कैंडल देखने को नहीं मिली है। कैंडल तो इसमें भी हमको अच्छी देखने को मिली है, बुलिश कैंडल मिली है हमको देखने के लिए। पहले अच्छी खासी हमको सेलिंग देखने को मिली है, उसके बाद हमको एक अच्छी खासी bank देखने को मिली है। तो अच्छी कैंडल बनी है और बुल्स बुल्स ने रिकवर किया है मार्केट ने। और अगर देखा जाए ये चला कहाँ से, तो ये देखिए वीकली का डिमांड जोन, वीकली के डिमांड जोन से पूरा हमारा NIFTY चला है, तो अच्छा खासा हमको मूव भी देखने को मिला है। ये डिमांड जोन अच्छा काम करेगा।
तो वहीं हम देखें 15 मिनट टाइम फ्रेम में कि हमको कैसे एंट्री एग्जिट मिल सकता है और कैसे हमारी ट्रेड बन सकती है। तो इसमें मेरे को एक अच्छी खासी भी अपर साइड की ट्रेंड लाइन देखने को मिल रही है। बहुत अच्छी ट्रेंड लाइन मैंने बनाई थी अभी, मैं आपको ड्रॉ करके देता हूँ पूरी ट्रेंड लाइन। तो ये रही हमारी ट्रेंड लाइन, देखिए कितनी स्ट्रॉन्ग ट्रेंड लाइन है। देखिए यहाँ पर हमको रेजिस्टेंस प्रोवाइड हुआ, यहाँ पर रेजिस्टेंस प्रोवाइड हुआ, यहाँ पर इतना बढ़िया हमको रेजिस्टेंस प्रोवाइड हो रहा है। तो अच्छी खासी ट्रेंड लाइन है। और बेरिश साइड की बात करूँ, बेरिश साइड में भी हमको एक ट्रेंड लाइन देखने को मिल सकती है ये वाले लेवल पर। अच्छी ट्रेंड लाइन ये भी बनी कि सिमेट्रिकल ट्रायंगल का फॉर्मेशन का पैटर्न, सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है और अच्छा खासा कंसोलिडेट भी हो रहा है। तो इसमें बहुत इजी हमको टारगेट्स देखने को मिलेंगे। रेजिस्टेंस देख के बताऊँ तो आपको ये वाला एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करने वाला है, ध्यान रखना ये वाला इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। और सेकंड जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है वो मेरे को लग रहा है ये वाला लेवल, ये लेवल भी हमारा एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करेगा। तो ध्यान रखना 17,670 के आसपास का आपको फाइनल TARGET रहना चाहिए। बहुत बड़ा TARGET है, इससे बड़ा आप NIFTY में क्या ही बुक करोगे मुझे पता है, इतना बड़ा हमको NIFTY में TARGET बुक करना भी नहीं है। एक मैं आपको एंट्री के लिए TARGET देता हूँ, ये वाला आपको जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस मेरे को दिख सकता है, जो इंपॉर्टेंट काम कर सकता है, वो यही वाला लेवल लग रहा है मुझे। ये लेवल एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम कर सकता है अभी दोबारा, जो क्योंकि जो आज का हाई है ये इंपॉर्टेंट पहले भी रेजिस्टेंस का काम करा है। और वहीं हम नेक्स्ट सपोर्ट्स की बात करें तो नेक्स्ट सपोर्ट मेरे को लग रहा है एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट ये वाला लेवल, और उसका अगला सपोर्ट मेरे को लग रहा है ये वाले लो लेवल्स। तो ये मेरे को इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स लग रहे हैं। अब हम मैं आपको बताऊँ हमको ट्रेड कैसे लेनी है, बहुत ईजी ट्रेड्स मैं आपको बताऊँगा। ये देखिए जैसे ही हमको मान लीजिए इसके अंदर फ्लैट या गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिलती है तो, तो आप वेट करोगे। अगर आपको इस बेयरिश साइकिल में उतना प्रीफर आपको नहीं करूंगा, banknifty में अभी भी बता रहा हूँ आपको बहुत बुलिश स्ट्रक्चर है, तो मैं इतना एग्रेसिवली सेलिंग करने के लिए आपसे नहीं बोलूँगा NIFTY में भी। तो NIFTY में हमको क्या करना है, जब ये वाला रेजिस्टेंस जो लेवल है, सपोर्ट जो लेवल है, इसका अगर ब्रेक डाउन हो जाता है 17111 का, तो हमको बेयरिश साइड के लिए एंटर हो जाना है। कोई भी स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल दिखते ही आराम से TARGET हमारा आने वाला है 16,980 का, आराम से TARGET आएगा, बस सस्टेन नहीं करना चाहिए। 17,000 के नीचे अगर ये सस्टेन कर गया तो अच्छी खासी हमको सेलिंग देखने को मिल सकती है। तो ध्यान रखना बेयरिश साइड के थोड़ा सा रिस्की रह सकता है, क्योंकि banknifty भी बहुत ज़्यादा बुलिश है और NIFTY में भी अच्छी खासी क्लोजिंग हुई है डेली कैंडल के हिसाब से। बुलिश साइड की हमको बहुत अच्छी एंट्री मिलने वाली है। बुलिश साइड की एंट्री जैसे ही रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट प्लस इस एरिया पे ये रिटेस्ट कर लेता है, 17,330 के आसपास को रिटेस्ट करता है, तो आराम से हमारी जाने वाली है बुलिश ट्रेड। आराम से 17,510 का फर्स्ट TARGET और सेकंड TARGET 17,670 का। बहुत ईजी टारगेट्स हमारे आने वाले हैं अपर साइड के। स्टॉप लॉस कैसे लगाना है, स्टॉप लॉस जो ये वाला मैंने आपको रेजिस्टेंस ड्रॉ करके दिया है, जो आप सपोर्ट का काम करने वाला है, उस सपोर्ट के नीचे आप बहुत अच्छा स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। 17,250 के आसपास का या उस दिन के लो के नीचे आपका स्टॉप लॉस रहेगा। बहुत अच्छी ट्रेड हमारी NIFTY में देखने को मिल जाएगी। तो अब हम चलते हैं अपने एक स्विंग trading के स्टॉक की तरफ। तो माइंडट्री लिमिटेड मेरे को एक अच्छा लेवल पर अभी स्टॉक लग रहा है। मैंने ये अपने Telegram और Instagram पेज में भी दे रखा है, बहुत अच्छे लेवल पे स्टॉक है और मैं आपको बताता हूँ इसमें हमको ट्रेड कैसे करनी है। बहुत डिमांड है सप्लाई का खेल है इसमें भी, मैंने आपको बताया जैसे कि ये डिमांड जोन में अच्छी खासी एंट्री कर चुका है। डिमांड जोन की अगर बात करें तो डिमांड जोन स्ट्रॉन्ग है, ये देखिए अच्छी क्लोजिंग हुई है, अच्छी, इसके बाद अच्छी खासी हमको रैली देखने को मिली है। तो बहुत अच्छा डिमांड जोन बना था, हेड एंड शोल्डर टाइप में यहाँ पर फॉर्मेशन मेरे को एक दिख रहा है, ये रहा इसका नेकलाइन, ये रहा इसका हेड एंड शोल्डर टाइप का फॉर्मेशन। उस पैटर्न के ब्रेकआउट होते ही, ब्रेकडाउन होते ही हमको अच्छा खासा फॉल देखने को मिला है। फॉल देखते ही इसने एंटर कहाँ किया है, इसने एंटर किया है अपने डिमांड जोन में। तो अच्छा डिमांड जोन पर एंट्री हुई, एंट्री स्टॉप लॉस में हिट नहीं हुआ। दोबारा हमको स्टॉप लॉस का लेना है, आपको स्टॉप लॉस मार्क करके देता हूँ। थ्री सिक्स थ्री नाइन का स्टॉप लॉस आप लेकर कर सकते हैं। एंट्री आप करंट बाकी प्राइस पे कर सकते हैं। थर्टी एट थर्टी के आसपास आपको एंट्री करनी है। TARGET हमारा रहेगा next supply zone. Supply zone strong है तो ध्यान रखना, स्ट्रॉन्ग सप्लाई जोन है। सप्लाई जोन TARGET हमारा होगा forty five hundred. Forty five hundred का TARGET जैसे कि आपको बता सकता हूँ, यहाँ पर मैंने आपको पूरा लिख के दिया है। Entering at important demand zone पर हम एंटर कर रहे हैं। इस बाय बेस्ट बाई क्या है हमारा थर्टी एट हंड्रेड से थर्टी एट ट्वेंटी लेवल, तो थर्टी एट थर्टी के आसपास के लेवल को भी आप एंटर कर सकते हैं। TARGET अगर देखा है फोर्टी फाइव हंड्रेड और इसका रिवॉर्ड हमारा बैठेगा इसमें आराम से वन रेशियो फोर का। बहुत अच्छी ट्रेड बनने वाली माइंडट्री लिमिटेड में, बहुत बेस्ट एंट्री बन रही है। तभी मैं आपको बता रहा था मैं अच्छी ट्रेड्स ही देता हूँ आपको, बहुत सारी ट्रेड दिखने मिल जाती है मेरे को। और अभी मैंने अपने WhatsApp Group में भी एक जल्दीबाजी में शेयर ट्रेड शेयर की थी, मैं आपको वो भी शो करता हूँ। जील की मैंने ट्रेड शेयर की थी, लेकिन मैं ऑनेस्टली बताऊँ मैंने वो खुद बाई नहीं करा क्योंकि मुझको इतना टाइम ही नहीं मिला। ये इतनी जल्दी इसमें रिएक्शन आया, जैसे ही मेरा TARGET ट्रिगर हिट हुआ, उस जैसे ये मेरा देखिए कितना स्ट्रॉन्ग गैप अप वाला डिमांड जोन था। मैं बहुत स्ट्रॉन्ग डिमांड जोन्स पर एंट्री करता हूँ। ये देखिए जैसे ही इसने एंटर किया, ये डिमांड जोन टच किया, उसके बाद ही ये रॉकेट हो गया। कम से कम इसने सेवन पॉइंट सेवन परसेंट का मूव दिखा दिया है एक ही दिन में। तो जील में तो मुझे एंट्री नहीं मिली है। मैं इसमें एंट्री कैसे करने वाला हूँ, एंट्री मैं इसमें करने वाला हूँ। ये वाला जो सप्लाई जोन है, इस सप्लाई जोन का ब्रेकआउट हो जाता है तो मैं इसमें 322 के आसपास को एंट्री करूंगा। उसके बाद मेरे को आराम से बुलिश मूव देखने को मिलेगा इस लेवल तक का, 367 तक का मेरे को बुलिश मूव देखने को मिल जाएगा। तो जील भी मेरे को अच्छे लेवल पे देखने को मिला था, लेकिन जस्ट मिस हो गई एंट्री, तो मेरे को इसमें भी कोई दुख है नहीं क्योंकि बहुत सारे स्टॉक्स मेरे लेवल पे आए हैं। तो यही था इस वीडियो में, NIFTY BANKNIFTY analysis मैंने आपको बता दिया और साथ में एक स्विंग trading के लिए बहुत अच्छा स्टॉक दे दिया है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट्स में बताना वीडियो से रिगार्डिंग क्या प्रॉब्लम है और आपको क्या क्वेरीज हैं, और मेरे WhatsApp Group को ज्वाइन कर लें क्योंकि मैं उसमें जो भी मेरे को जल्दीबाजी में ट्रेड देनी होती है या मेरे को कोई अच्छे लेवल पे दिख रहा है जस्ट उसमें ट्रिगर होती है एंट्री, तो मैं उसमें व्हाट्सएप में शेयर करता हूँ फटाफट में। व्हाट्सएप में ज़्यादा लोग एक्टिव होते हैं तो मैं उसमें शेयर कर देता हूँ। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसमें आप एंटर कर सकते हैं। उसमें क्वेरीज भी आपकी सॉल्व करता रहता हूँ मार्केट टाइम में और आफ्टर मार्केट टाइम में भी। तो मेरे Instagram प्लस Telegram पेज को भी जरूर सब्सक्राइब करना है क्योंकि उसमें मैं स्विंग trading और इंट्राडे के charts रेगुलर शेयर करता रहता हूँ। So thank you for watching.